फेरन लवली क्रीम का बेस्ट एवर फॉर्मूला ट्रीक्मेंट जैसी निखार के लिए मा की गोली पिता का साया बाबुल का आंगन सरमाया रची महंदी बने दुलहन ये आंगन हो गया पराया छोड़े चली ये गली चौबारे छूटा ये अपना शहर पीहर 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 एक ती रात को कहा से आ रहा है? वो मैं दोस्तों के साथ नदी तक गिया था बता कर नहीं जा सकता? आधी रात तक मा तेरे ले खाना लेकर बैठी थी अभी अम्मा भी ना दिदी मैंने अम्मा से कितनी बार का है कि मेरे इंतजार ना किया गरे मतला तू अपनी मर्जी से ही जिएगा हां? कोई तुछ से कुछ पूछे नहीं? इस घर के हाला देख रहा है ना तू? तेरी यह आवारा गर्दी किसी काम नहीं आने वाली है किसने कहा? किसने कहा आपसे कि मैं हवारा गर्दी करता हूँ? और दिदी आप भी न, विश्νु भी है कि बात में मत आया करो हो तो हमेशे सही मेरे किलाफ है हाँ हाँ क्यों नहीं तेरे खिलाफ क्यों नहीं होंगे तू उनका भाई नहीं है दुश्मन है ना रास्ते से उठा कर लेके आये थे तुम्हें बस कुछ ऐसे समझ लो तेरी यह बक्वास बंकर अपने दिमाग से यह जहर निकाल दे मनीश राम जैसे भाई का नाम खराब कर रहा है तू और उनके लिए हम रावन है रावन और दिदीर राम और रावन कभी भाई नहीं हो सकते पाकर है तू पता नहीं क्यों ऐसी बक्वास करता रहता है अरे मैंन जो जिन्दीगी जी रहा है उन्हीं की देन है तो क्या गरू अपनी गर्दन काटके उनके कदमों में रख दूं क्या तुछे तो पहस करना बक्वास है मेरे एक सावाल का जवाब दे रिजल्ट का क्या हुआ पास हुआ यह नहीं वो वो मुझे मालूम नहीं अच्छा रिजल्ट को आए पूरा एक दिन हो गया और तुछे मालूम नहीं और जीदी मालूम करके होगा भी क्या और मैंने सोच लिए कि इस पढ़ाई लिखाई से कुछ नहीं फायदा कुछ नहीं होने वाला पढ़ाई लिखाई करने से अगर त इसे कमानी के लिए भी पढ़ना लिखना पड़ता है, नौकरी करनी पढ़ते हैं यूई पैसे नहीं आ जाते, लिदी पढ़ाई लिखाई से किसका भला हुआ अज तक, अब आ विश्नु भया को ही रेख लो, वो भी तो इंटर पास है ना, फिर भी नौकरी कर रहे हैं ना, कुछ नहीं मिलता, तेरा तो बहुत दिमाग चलता है न, बोल, तू क्या करेगा, तूने क्या सोचा है मैं business करूँगा, लेखना, एक दिन मैं बहुत बड़ा business man बनूगा एंच्छा बहुत बड़ा बिजनस बात बनेगा लेकिन मैंने तो सोचा था कि बिजनस करने के लिए पढ़ना लिखना जरूरी होता है खुद के पैसे होने जरूरी होते हैं तोरों चीजे हैं तेरे पास बिजनिस करेगा जा अंदर जाकर मुफ्त की रोटी तोड़ और सोजा यही तो काम है तेरे आखे किसको दिखा रहा है नाला है जा अंदर जा पी है पी है पी है किराए पे कमरा पी है पी है पी है अमा मैं जानता हूं कि आपको मुझे कोई बुराही नहीं नजार आती है लेकिन अ nervous झोटा भाई मुझ पर उम्ड़ी वठाता है मुझ पर लांचन लगाता है तो उसकी बुराही में मेरी बुराही होई नहीं मनीश की बुराई में तेरी बुराई कैसे हुई देखो अमा, कुछ भी बोलो, जिम्मेदारी तो मेरी हुई ना और फिर दुनिया वाले क्या कहेंगे? कि अगर बाप का साया सर से उठ गया तो बड़े भाई ने कोई जिम्मेदारी नहीं लोगों का मुँख कौन बंद कर सकता है वो तो कुछ भी कहेंगे यह तो मैं जानती हूँ ना कि तुने इस घर के लिए अपने बेहन भाईयों के लिए क्या किया है? अमा, लेकिन मेरी आत्मा मुझे अंदर से दिखा रहती है कई ऐसा तो नहीं है क्योंकि मैं सौतेला हूँ इसलिए चुप कर जा तेरी जबान पे ये शब आया कैसे? किसने कहा कि तुथ सौतेला है? सौतेला तो वो है जिसने मेरी कोग से जनम दिया नहीं अमा ये ख्याल तेरे दिमांग में आया कैसे? जिस हालात में तेरे पिता जी हम सब को छोड़के गए थे अगर उस वक्त तू नहीं होता तो ये घर हम सब बिखड़ जाते और अम्मा आपने जो ममता की च्छाव हमें दी उस च्छाव के तले मैं जिद्धी की कहर तुख फूल जाता हूं कसम खास से मेरी कि मनीश की कही किसी भी बात को अपने दिल से नहीं लगाएगा अम्मा अपनों का कुछ भी बुरा का हुआ कभी चुकता है कि बड़ा भाई है तू तो अपना दिल भी बड़ा राख पिटा आज एक बात बताओ तुझे मनीश के बिना तु मैं रह सकते हूं कि तेरे बिना नहीं अच्छा मा ये सब छोड़ मुझे एक बात बता अंदीने तुझे कुछ पता है किस बारे में? यही कि सम्नीर अपनी दोनों भेहनों के साथ यहां भारतार है काप? मुझे टेट तो नहीं पता लेकिन जब से मैंने ये ख़वर सुनी है मेरी तो रातों की नींद उड़ बही है अगर उनके आते हुए सावकार ने कुछ उटा सीधा कह दिया तो लेकिन तूने तो उसे कुछ पैसे दिये थे ना? देने को कहा था लेकिन उस वक पैसों का इंतजाम कहा हुआ था? कुछ समझ में नहीं है रब सच मुझे अभी तो लगता है कि जैसे ये खर के भी रखकर मैंने बहुत बड़ी गालती की है मजबूरी थी हमारी हमारी पास रास्ता भी क्या था तो फिकर मत कर इस बार मैं जाके सावकार से बात करती हूँ ना अम्मा ऐसा बिल्कुल नहीं करना अरे आपका उसके मूह लगना बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा मैं ही जाके उसके हाथ बहु जोडता हूँ और थोड़ी सी वार मौलत मागता हूँ अरे भी सागर तुम बड़े अजीब इंशान हो यार इस तरह दिनदाद पढ़ते रोगे तो तुमारी आँख पे मोटा चश्मा लग जाएगा तो तो क्या आप इसी दर से पढ़ाई नहीं करते हैं तो मेरी बाद चोड़े मुझे किसी भी चीज से ड़ने लगता और पढ़ाई वड़ाई तुमारे ले हुआ होगी मेरे ले नहीं तो फिर आपने घरवालों को बताये क्यों नहीं कि आपके रिजल्ट्स का क्या हुआ मैं तो बस इतना जानना चाहता हूँ कि आप पास भी हुए है या पिछले साल की दरफ फेल अरे जब तुझे पता है तो फिर पूश को रहा है हां अचिसल माल ले कि मैं फेल होगे हैं तो क्या क्या फेल होने वाले इंसान नहीं होते हैं वो क्या राक्षेस और जानवर होते हैं आपको शायद पता नहीं है हमारे खांदान में आप एक ऐसे लौते इंसान है जो हर साल फेल होते रहते हैं अले जब मैं परीक्षा में बैठा ही नहीं, तो फिर मैं पास कहा से होंगा, और फिर ये सब बढ़ाई बढ़ाई ना, इसमें कुछ भी नहीं रखा है, बढ़ाई लिखाई से कुछ भी नहीं होने वारा, मैं बिजनस करूँगा, देखना, एक दिन मैं पूरे गाउं में सब से हमीर अली बनके दिखाऊंगा, फिर बताऊंगा सबको, अमा, अमा, क्या कर रही है आप, छोड़ो, छोड़ो, अरे जब तब ये ठीक नहीं है, तो ये सब करने के क्या जरूरोत है, ये बेटा, मैं नहीं करूँगी, तो कौन करेगा, देखो, इस घर में बहुत लोग है, सबके हात्माओ सलामत है, वो कर लेंगे अपना काम, अच्छा, तिये, अमा, छोड़, छोड़, तू आके बेट, तब ये ठीक नहीं, तो ये सब करने के क्या जरूरोत है, आजा, संबल के, संबल के, आजा, आजा, संबल के, संबल के, अच्छा, इसलिए तो कहता हूँ कि इस उम्र में अराम किया कीजिए, ये काम की उम्र नहीं है, अरे, तुम लोग के कपड़े बहुत दिनों से गंदे पड़े थे, इसलिए, शची थी तो बहुत संबल लेती थी, अमा, अब शची से किसी तरी की उमीद मत रखना, वो यह होती, तो कौन से तुम्हारे हाथ पाँ दबाती, हाथ पर नहीं दबवाने मुझे, एकिन बेटा, घर पे थी तो एक रोटी का पानी का आसरा तो था ना, और अरत के घर पे रहने पे बहुत बरकत होती है, हमारे साथ तो उल्टाई हुए, अमा, जब से शची इस घर में आ इसा कौन सा गुना कर दिया, अमा, जो हमारी हैसियत बिगड गई, अब तो ऐसा लगता है, जैसे हाथ में अगर चार में से ना हो, तो चारों तो तो अंधेरा लगता है, ना बटा, इसे हिमत मत हार, हमारे भी दिन फिरेंगे जरूर, और फिर शायद इसलिए तो भगवान अमा, करना तो मैं बहुत कुछ चाता हूं, लेकिन चाकर भी कुछ नहीं कर पाता, तुने इतना क्या दिया बिठा, यही बहुत है मेरे लिए, तुम लोग की खुशी में ही तो मेरे चारों धाम की खुशी, एक बात बता हूं, अमा, रक्षा बंदन नस्दी का रहा है, शा अपने सीने से लगा देगे हो", एक बात बता हूं, ओ है कहा सुबह मंदर के लिए गई थे, अभी तक पता नहीं आया इए, ठीक है, मैं देखता हूं ओ कहा है, तु चल, अंदर आ आ राभ कर, आज़गा, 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 आरापसा आज़गा, आज़यगा पीहर्ट अरे नंदिनी यह तुम कहां से प्रकट हो गई अरे हम तो सुने लिए कि तुम